Hello everyone, welcome to Quant Study. तो ये है part three of J and K geography. तो जैसा कि आप सब जानते हैं, मैं एंड SHRADDHA मैम आपको GENERAL AWARENESS सेक्शन करवा रहे हैं। आज की वीडियो में हम J&K की क्लाइमेट और हाइड्रो प्रोजेक्ट्स के ऊपर बात करेंगे। हमेशा की तरह कुछ क्वेश्चंस पूछूंगा मैं आपसे, जिनके आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देने हैं। और बहुत सारे बच्चे आंसर देते भी हैं, लेकिन कुछ नहीं देते हैं। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जितना भी आपको समझ आता है आप अटेम्प्ट करने की ज़रूर कोशिश करिएगा। अच्छा, साथ ही साथ चार सब्जेक्ट्स की हमने प्लेलिस्ट बना दी है, तो आप अपनी पूरी तैयारी कर सकते हैं क्लास फोर्थ recruitment की quant study के साथ। अगर मैं बात करता हूँ सिलेबस के रिगार्डिंग, तो J&K की GEOGRAPHY में मैं एक और टॉपिक आपको करवाऊंगा, जिसमें मैं हैंडीक्राफ्ट्स, मिनरल्स एंड रॉक्स की डिस्ट्रीब्यूशन समझाऊंगा। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं।
तो JAMMU एंड KASHMIR यूनियन टेरिटरी में हमको यूजुअली JAMMU में गर्मी देखने को मिलती है, जबकि KASHMIR का टेम्परेचर यूजुअली मॉडरेट माना जाता है। लेकिन ये तो बहुत ही बेसिक सी चीज़ है और पेपर में आपकी डीप नॉलेज चेक की जाएगी। तो क्वेश्चन ये है कि पेपर में आपसे क्या-क्या पूछा जा सकता है इस टॉपिक से। आपसे पूछा जाएगा उन माउंटेन रेंजेस के बारे में जो KASHMIR के एडजेसेंट है और KASHMIR के टेम्परेचर को इफ़ेक्ट करती हैं। आपसे पूछा जा सकता है उन सीजन्स के बारे में जो हमको देखने के लिए मिलते हैं JAMMU और KASHMIR में। तो चलिए इन टॉपिक्स को डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो as we know, mountain ranges बहुत ही इफेक्ट करती हैं किसी भी पर्टिकुलर एरिया के टेम्परेचर को। तो इसी तरीके से नॉर्थ से Karakoram range, south and west से Pir Panjal range and east से ज़ंस्कार रेंज बहुत ही इफेक्ट करती हैं KASHMIR के टेम्परेचर पे। अगर हम बात करें सीजन्स की, तो
तो जैसे कि आप देख सकते हैं कश्मीरी कैलेंडर में टोटल सिक्स सीज़न है हमारे पास, लेकिन हमको इनका कश्मीरी नेम याद रखना है।
सबसे पहले हमारे पास आता है सोंथ, ग्रीष्म, वरात, हरूड, वांत एंड शिशुर। ये नाम आपको अच्छी तरह याद करने हैं क्योंकि इनसे क्वेश्चन बनते हैं। तो अब बात करते हैं JAMMU के बारे में। JAMMU का जो एवरेज टेम्परेचर है वो 18 से लेके 40 डिग्री तक रहता है। सबसे पहले स्प्रिंग सीज़न जो कि फरवरी से लेके मार्च तक चलता है। नेक्स्ट आता है समर जिसमें 45 डिग्री तक टेम्परेचर चला जाता है। एंड नेक्स्ट आता है मानसून सीज़न जो जुलाई 15 से शुरू होता है और JAMMU में अगस्त तक चलता है। नेक्स्ट इज़ ऑटम सीज़न जो कि सितंबर से लेके नवंबर तक चलता है। Last is winter season from November to February जिसमें JAMMU डिस्ट्रिक्ट में कोई स्नोफॉल नहीं होती, but hilly areas like Doda में ज़रूर होती है। एंड एंड लास्ट में थोड़ा सा ब्रीफ में लद्दाख के बारे में भी कर देता हूँ आपको। तो लद्दाख में बेसिकली दो ही सीजन्स होते हैं, summer season and winter season. Summer season में टेम्परेचर 15 से लेकर 25 डिग्री तक रहता है, जबकि विंटर्स में माइनस फोर्टी डिग्री तक चला जाता है। तो बेसिकली लद्दाख के आपने दो ही सीजन्स को याद करना है। अब कुछ क्वेश्चंस पूछूंगा मैं आपसे।
सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि KASHMIR वैली के जो नॉर्दर्न साइड पे माउंटेन रेंज टच करती है उसका नाम क्या है? इसका आंसर आप नीचे कमेंट बॉक्स में करेंगे। क्वेश्चन सेकंड जिसका आंसर आपको करना है वो है कि कश्मीरी कैलेंडर के हिसाब से समर सीजन का क्या नाम है। एंड लास्ट क्वेश्चन कि JAMMU का जो एवरेज टेम्परेचर है वो उसकी रेंज क्या है।
अब हम बात करेंगे हाइड्रो प्रोजेक्ट्स ऑफ J&K के बारे में। बेसिकली हमारी वीडियो का मोटिव ये है कि हम हर एक इम्पॉर्टेंट हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट को पढ़ें, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा कंसेप्ट बिल्ड करना भी ज़रूरी है। ध्यान से देखिएगा, अब हम बिल्कुल बेसिक लेवल पे पढ़ेंगे, ज़्यादा डिटेलिंग में नहीं जाएंगे। ये है एक डैम, ठीक है, ये है पीछे रिजर्वायर। अब होता क्या है, डैम को एक ओपनिंग दी होती है यहाँ से, और यहाँ से पानी बहुत तेज़ी से नीचे गिरता है और नीचे होती है टरबाइन, ठीक है। क्या होती है? टरबाइन। जितनी ज़्यादा टरबाइन होंगी उतना बड़ा प्रोजेक्ट होगा। ये टरबाइन मूव करती है बहुत तेज़ी से और ये कनेक्टेड होती है किसके साथ? एक जनरेटर के साथ। जब ये मूव करती है तो ये जनरेट करती है क्या? इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, क्योंकि जनरेटर क्या करता है, इसकी मूवमेंट को कन्वर्ट करता है किसमें? इलेक्ट्रिसिटी में। और ये जो पानी है ये क्या हो गया हमारे पास? हाइड्रो। ये हाइड्रो पावर दे रहा है और यहाँ से जनरेटर क्या कर रहा है? इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहा है। तो ये क्या बन गया? हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट बन गया। क्यों? क्योंकि पावर जनरेट हो रही है हमारे पास, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ी एक लाइव वीडियो से समझाता हूँ। ओके, ये एक एग्जांपल है। इसमें क्या हो रहा है, पीछे जो डैम है इसके पीछे रिजर्वायर है, ठीक है, पानी वहाँ स्टोर्ड है और जो एंट्री दी हुई है डैम की वहाँ से पानी निकल रहा है और नीचे टरबाइन को हीट कर रहा है, जिससे पीछे जनरेटर जो कनेक्टेड है वहाँ इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है। मैंने मेन मेन रिवर पे जो पावर प्रोजेक्ट्स हैं उनको लेकर चला है, बिकॉज अगर आप ऐसे पावर प्रोजेक्ट्स को पढ़ेंगे तो वो आपको कंफ्यूज कर देंगे। तो हम क्या करेंगे, कौन सी रिवर पे कौन कौन से पावर प्रोजेक्ट्स की लिस्ट है पहले हम उनको देख लेंगे ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। और सबसे पहले हम शुरू करेंगे चिनाब रिवर से। चिनाब रिवर पे जितने भी पावर प्रोजेक्ट्स हैं वो सारे Chenab valley power project company ने बनाए हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बार आता है कि ये प्रोजेक्ट्स किसने बनाए हैं। ये प्रोजेक्ट्स बनाए हैं Chenab valley power project company ने, ठीक है। Chenab valley power project company ने, सी वी पी पी कंपनी ने बनाए हैं, ठीक है। और ये कंपनी किसने बनाई थी? ये कंपनी बनाई थी एन एच पी सी ने प्लस JKSSB ने, ठीक है। एन एच पी सी हो गया national hydro electric power corporation ठीक है। और जेके, जेके हो गया J and K state power development corporation, ठीक है। अब प्रोजेक्ट कौन कौन से बनाए गए हैं, देखिए, देखिए एक बार, Salal hydro electric power project, Baglihar hydro electric power project, Dulhasti hydro electric power project और Ratle hydro electric power project. तो इसको थोड़ा डिटेल में स्टडी करते हैं। सबसे पहले देखते हैं Salal hydro electric power project को, ठीक है। इससे बेसिकली आपसे दो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, हर एक से बेसिकली आपसे दो ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि हाइट कितनी हो सकती है और कैपेसिटी कितनी हो सकती है और ये किस रिवर पे है। रिवर तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि सब चिनाब रिवर पे हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। और ये है क्या, ये run off the river project है, ठीक है। Run off the river project क्या होता है, इसमें बेसिकली हम पानी को स्टोर नहीं कर सकते, ठीक है। इन शॉर्ट रनिंग वाटर से ही इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है इस केस में, ठीक है। नॉर्मली तो हम क्या करते हैं, डैम में पानी को स्टोर कर लेते हैं, ठीक है, और फिर उसको रिलीज करते हैं और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। लेकिन यहाँ पे अलग होता है। और ये होता क्यों है, क्योंकि हमने इंडस वाटर ट्रीटी साइन की हुई है, ठीक है, जो हमें अलाउ ही नहीं करती कि हम पानी को स्टोर कर सकें, ठीक है। हम 618 क्यूबिक मीटर से ज़्यादा पानी स्टोर नहीं कर सकते, ठीक है, क्यूबिक मीटर से ज़्यादा पानी स्टोर नहीं कर सकते। ये क्लॉज है इंडस वाटर ट्रीटी का। अगर आपने मेरी इंडस वाटर ट्रीटी की वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। नेक्स्ट प्रोजेक्ट जो चिनाब रिवर पे है वो है Baglihar hydro electric power project, ठीक है। इसकी हाइट कितनी है, इसकी हाइट है 144 और कैपेसिटी है 450, ठीक है। ये है run off the river project. और बेसिकली ये 450 क्या है, बगलिहार 1 और बगलिहार 2 की अलग अलग है 450, ठीक है। अगर पूछा होगा बगलिहार 1 की तो वो 450 है, 2 की पूछा होगा तो वो भी 450 है, लेकिन अगर कंप्लीट पूछा हुआ है तो इनकी कंप्लीट बनती है 900 मेगावाट। नेक्स्ट है हमारे पास Dulhasti hydro electric power project, ठीक है। ये है हमारे पास चंद्रा रिवर पे, ठीक है। चंद्रा रिवर क्या है, चिनाब की एक ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। और ये कंप्लीट हुआ था 2007 में। और ये है कहाँ पे, ये है किश्तवाड़ में, ठीक है। ये है किश्तवाड़ में। इसकी हाइट है 70 मेगावाट और इसकी कैपेसिटी कितनी है, 390 मेगावाट। नेक्स्ट है हमारे पास Ratle hydro electric power project, ठीक है। इसकी लेंथ कितनी है, इसकी लेंथ है, हाइट है इसकी 133 मीटर और कैपेसिटी इसकी 850 मेगावाट। काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है ये। और ये भी क्या है, run off the river project है। और कहाँ बन रहा है ये भी, ये बन रहा है किश्तवाड़ में, ठीक है। आई गेस ये 2011 में शुरू हुआ था, I am not sure about it, आप गूगल कर लेना। 2011 में वैसे शुरू हुआ था ये, और ये एक्सपेक्टेड है अराउंड 2019 एंडिंग नहीं तो 2020 तक ये कंप्लीट हो जाएगा। अब ये हैं कुछ upcoming power projects Chenab river पे, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। ये जो अपकमिंग प्रोजेक्ट्स हैं, टोटल 8 प्रोजेक्ट्स हैं और इनकी इंस्टॉल कैपेसिटी कितनी है, six three five two megawatt total capacity बता रहा हूँ, टोटल आठ के आठ की मिला के, ठीक है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इन सब प्रोजेक्ट्स को जल्दी से जल्दी करने का ऑर्डर दिया है और इसके लिए नाइन बिलियन डॉलर, नाइन मैं लिख देता हूँ आपको, नाइन बिलियन डॉलर, और अगर इंडियन रुपी में देखें तो 567 बिलियन रुपीज़ अलॉट किए गए हैं, ठीक है। और इतनी कैपेसिटी है, ठीक है, इन प्रोजेक्ट्स की, ठीक है। अगर हम बात करें अब किरथाई वन और किरथाई टू, ये 390 मेगावाट का है, ठीक है, 390 मेगावाट का है। ये गुलाबगढ़ विलेज है किश्तवाड़ में, ये उधर है, ठीक है, गुलाबगढ़ विलेज है किश्तवाड़ में, ये दोनों प्रोजेक्ट उधर के हैं, ठीक है। 390 और 930 काफ़ी बड़े प्रोजेक्ट हैं ये भी, ठीक है। अगला है पकल डल। पकल डल जो है ये 1000 मेगावाट का प्रोजेक्ट है, ये पकल विलेज में है, काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है। अब ये जो दो प्रोजेक्ट हैं इनसे काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, काफ़ी बार क्वेश्चन आते हैं। ये किश्तवाड़ के प्रोजेक्ट है दोनों, ये इसलिए क्वेश्चन आते हैं क्योंकि कॉन्ट्रोवर्शियल रहे हैं काफ़ी, ठीक है। Kiru hydro electric power project का तो इनॉग्रल अभी हो भी चुका है, प्रधानमंत्री मोदी ने कर दिया था इसका इनॉग्रल, लेकिन ये दोनों ना काफ़ी बार क्वेश्चन में आते हैं क्योंकि ये कॉन्ट्रोवर्सी इसलिए थी इन पे क्योंकि काफ़ी लोगों के घरों को डिस्प्लेस किया गया था और उनको मुआवजा भी दिया गया था इनके लिए, तो इसके लिए इन, इन्हें काफ़ी बार क्वेश्चन में पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास बुरसर, ये 800 मेगावाट का है। उज प्रोजेक्ट ये 212 का है और सवाल कोटे, ठीक है, सवाल कोटे प्रोजेक्ट जो है ये 1856 का है और ये कहाँ पर है, ये भी इंपॉर्टेंट है काफ़ी क्योंकि आप देख सकते हैं सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है इनमें से, ये उधमपुर में बन रहा है, ठीक है, ये उधमपुर में बन रहा है। तो यहाँ पे ख़त्म हो गए हमारे चिनाब के प्रोजेक्ट, ठीक है। चिनाब रिवर पे जितने भी प्रोजेक्ट थे वो सारे हमने कवर कर लिए। नेक्स्ट है झेलम रिवर पे, ठीक है। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा। जितने भी एफर्ट्स हम डाल रहे हैं आपके लिए इन वीडियोस को बनाने के लिए, अगर आप लाइक करेंगे तो we'll feel a little motivated. Okay, Jhelum river पे दो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। एक है Uri hydro electric power station, एक है Kishan Ganga hydro electric power station. अब बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर किशन गंगा जो है वो किशन गंगा रिवर पे है, तो हाँ बिल्कुल वो किशन गंगा रिवर पे है, लेकिन किशन गंगा जो रिवर है वो झेलम की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। किशन गंगा को हम इंडिया में किशन गंगा बोलते हैं और पाकिस्तान में इसे नीलम रिवर भी कहा जाता है। सबसे पहले बात करते हैं Uri hydro electric power project की। तो Uri hydro electric power project जो है वो बारामूला में बनाया गया है। बारामूला जो KASHMIR की डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे बनाया गया ये। ये भी क्या है, run of the river project है। 2005 में ही स्टार्ट हुआ था और 2014 में ही कंप्लीट हुआ था। इस ये दो प्रोजेक्ट में डिवाइडेड है, उरी वन और उरी टू में। उरी वन की जो कैपेसिटी है वो 480 मेगावाट है। इसमें बेसिकली चार टर्बाइंस लगी हैं जो 120 ईच जनरेट कर रही हैं, और यहाँ पे दो लगी हैं जो 120 जनरेट कर रही हैं, और ये कितना है टोटल 240 मेगावाट का।
नेक्स्ट जो प्रोजेक्ट है झेलम रिवर पे वो है Kishan Ganga hydro electric power project, ठीक है। इसकी लेंथ कितनी है, 37 मीटर का प्रोजेक्ट है और इसमें 110 मेगावाट की टरबाइन लगी है, तीन टरबाइन्स लगी हैं। टोटल कैपेसिटी इसकी कितनी बना देती है वो 330 मेगावाट, ठीक है। ये run of the river project है और ये है कहाँ पे, ये बांदीपुरा डिस्ट्रिक्ट है, बांदीपुरा डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। नेक्स्ट है इंडस रिवर। इंडस रिवर पे हमारे दो मेन प्रोजेक्ट्स हैं, एक है नीमो बास्को इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन और सेकंड है Chutak hydro electric power project. सबसे पहले बात करते हैं नीमो बास्को हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट की। तो ये जो है ये ले में है, ठीक है। Alchi A L C H I Alchi village है वहाँ पे, वहाँ पर ये प्रोजेक्ट है, ठीक है, ले में। और इसमें 45 मेगावाट की कैपेसिटी है। इसमें तीन टरबाइंस लगी हैं जो 15 मेगावाट ईच जनरेट करती हैं और ये भी क्या है, run of the river project. Last है हमारे पास Chutak hydro electric power project, ठीक है, ये भी run of the river project है, ठीक है। और ये है कहाँ पे, ये है कारगिल में, कारगिल डिस्ट्रिक्ट जो है हमारी ये वहाँ पर है, ठीक है। ये रिवर है सुरू रिवर और ये सुरू रिवर क्या है, ये एक ट्रिब्यूटरी है किसकी, इंडस रिवर की, ठीक है। और इसकी कैपेसिटी कितनी है, इसकी कैपेसिटी है 44 मेगावाट। बेसिकली इसमें चार टरबाइंस लगी हैं जो 11 मेगावाट ईच जनरेट कर रही हैं, ठीक है।
तो इस वीडियो से इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिएगा। Thank you and God bless you all.